स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
तो IPL आने से पहले भूचाल भी आता है और शायद अगर आपको ये पता चले कि Yuvraj Singh को पंजाब ने छोड़ दिया, दिल्ली ने Gautam Gambhir को छोड़ दिया, Aron Finch, Maxwell, इन सबको भी इनकी इनकी फ्रेंचाइजीज ने छोड़ दिया, मिचेल स्टार्क को भी छोड़ दिया, तो शायद आप थोड़े से चौंक जाएंगे। मैं फटाफट आपको बता दूं कि सबसे बड़ी जो खबर निकल कर आई है वो आई है Kings XI Punjab के खेमे से। Kings XI Punjab ने Yuvraj Singh को छोड़ दिया है, उनको रिलीज कर दिया है। उन्होंने पहले कोच वीरेंद्र सहवाग को छोड़ा था, उसके बाद उन्होंने Yuvraj Singh को भी छोड़ दिया। लेकिन हैरानी इस बात को लेकर हुई कि उन्होंने Aron Finch को भी छोड़ दिया। Aron Finch एक कामयाब IPL खिलाड़ी रहे हैं, लेकिन उन्होंने Aron Finch को भी छोड़ दिया। तो मैं फटाफट आपको बताऊं, अक्षर पटेल को भी पंजाब ने छोड़ दिया है। तो Yuvraj, अक्षर पटेल, मार्कस स्टोइनिस और Aron Finch, ये तीन बड़े नाम जो कि पंजाब ने छोड़ दिए। Gautam Gambhir का शायद थोड़ा सा एक्सपेक्टेड ही था, क्योंकि Gautam Gambhir ने जैसे ही IPL सीज़न का आगाज़ हुआ था, कप्तानी छोड़ी, फिर उन्होंने कहा मैं खेलूंगा नहीं, तो ये साफ हो गया था कि दिल्ली डेयरडेविल्स शायद Gautam Gambhir के पार, उनके परे देखना चाहेगा और ठीक वैसा ही हुआ। तो उन्होंने Gautam Gambhir को छोड़ दिया। शिखर धवन इस टीम में आ गए हैं क्योंकि हैदराबाद के साथ वो ट्रेड हो गए थे। लेकिन गंभीर के साथ साथ कुछ और नाम हैं चौंकाने वाले जो दिल्ली ने छोड़े हैं। जेसन रॉय, जेसन रॉय ने एक दो मैचों में बड़ी अच्छी पारियां खेली थी। उसके अलावा Glenn Maxwell को भी रिलीज कर दिया गया है। Glenn Maxwell बड़े खास थे रिकी पॉन्टिंग के, जो कि कोच है। तो Glenn Maxwell, Gambhir, Jason Roy और साथ ही साथ मोहम्मद शमी। मोहम्मद शमी का पारिवारिक मसला था, वो पूरे IPL के मैच भी नहीं खेले थे, तो उनको भी रिलीज कर दिया है दिल्ली डेयरडेविल्स ने। और दिल्ली डेयरडेविल्स ने एक यंग टीम बनाई है, यंग टीम के साथ वो आगे जाना चाहते हैं। चौंकाने वाली ज़्यादा बड़ी बात यही है। चेन्नई सुपर किंग्स सेफ रहा, उन्होंने किसी बड़े नाम को नहीं छोड़ा, उन्होंने किसी बड़े नाम को रिलीज नहीं किया। कोलकाता नाइट राइडर्स ने मिचेल जॉनसन एक्सपेक्टेड था, उनको छोड़ दिया। मिचेल स्टार्क को भी छोड़ दिया। मिचेल स्टार्क को इसलिए छोड़ दिया उन्होंने क्योंकि पिछले साल वो खेले नहीं थे, शायद उनके वर्कलोड को लेकर और वो पर्स रिलीज करना चाहते थे। मिचेल स्टार्क को भी छोड़ दिया गया। उसके अलावा मैं देख पा रहा हूं कि रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने क्विंटन डिकॉक को ट्रेड किया। ट्विंकन क्विंटन डिकॉक चले गए मुंबई इंडियंस। उसके अलावा उन्होंने ब्रेंडन मैकलम को भी रिलीज़ कर दिया है, क्रिस वोक्स को रिलीज़ कर दिया है और सरफराज खान को भी रिलीज़ कर दिया है। और बैंगलोर जिसके कप्तान विराट कोहली हैं, उनकी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, प्रेस रिलीज आई है बैंगलोर की। उन्होंने कहा कि हम एक यंग टीम बनाना चाहेंगे भविष्य के लिए। मुंबई इंडियंस ने मुस्तफिजूर को छोड़ा, पैट क्यूमिंस को छोड़ा, आ, लेकिन उन्होंने कायरन पोलार्ड को नहीं छोड़ा। तो ये थोड़ा सा चौंकाने वाले नाम थे। Yuvraj Singh को अगर IPL में पंजाब ने छोड़ दिया है तो अब सवाल ये होगा कि क्या Yuvraj Singh आपको अगली IPL खेलते दिखेंगे? ये अपने आप में मुझे लगता है कि चिंता का विषय होगा युवराज के लिए कि क्या वो किसी ऐसी फ्रेंचाइजी में जाएंगे जो उसे खिला उनको पाए। पता नहीं, फिलहाल तो उनको 16-17 दिसंबर तक का इंतज़ार करना पड़ेगा। इस दौरान कोई उनको ले ले तो अच्छा बा अच्छा है, लेकिन मुझे लगता है कि Gautam Gambhir और Yuvraj Singh का शायद इस IPL में दिखना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो बड़ी खबर यही है, बड़ी खबर यही है। स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब कीजिए, इस तरह की तमाम खबरें और इंडिया ऑस्ट्रेलिया की खबरें भी हम आप तक इसी तरह से लेकर आते रहेंगे।